हेलो गुड मॉर्निंग स्वागत आपका मेरी चैनल है सलूशन पे मेरा नाम है सवरवर्मा और मैं अभी अमेरिका कैलिफॉर्णिया में हूँ यहां पर पढ़ाता हूँ तो आपको बता दूँ आज हम बात करने वाले हैं mixing ratio के बारे में सब लोगों को पता है इसके बारे में कि mixing ratio है क्या बहुत सारी चीजें समझ में नहीं आती हैं तो मैं धीरे धीरे ऐसी वीडियो लेके आ रहा हूँ कि आपको हर एक brand के बारे में बताया जाए आज मैं almost सारे brands क के बारे में बात करने वाला हूं L'Oreal Vela, Matrix, Shoskov, Streaks यह सब ब्रैंड्स के जो mixing ratio है उनके बारे में discussion करेंगे सबसे पहले मैं बात करता हूं Vela के बारे में Vela का mixing ratio है वो है one is to one मतलब अगर आप 30 gram color tube लेते हैं तो 30 gram ही developer लेंगे चाहे वो कोई भी color number हूँ कोई फरक नहीं पड़ता है चाहे वो कोई भी developer हूँ कोई फरक नहीं पड़ता है 30 gram tube 30 gram developer स्पेशल ब्लोंड की बात नहीं कर रहा हूं उसकी बात मैं बाद में करूँगा ध्यान रखियेगा तो सबसे पहले जो सबसे उपर है वेला 1 is to 1 का ratio 30 gram color tube 30 gram developer इसके बाद आ जाता है streaks भी सेम है 1 is to 1 का ratio 30 gram color tube 30 gram developer तो यह same mixing ratio होगा अगर एक चमच आपने color tube डाली तो एक चमच ही developer डालना है इनकी सारी color tubes में same ratio है कोई चीज भी अलग नहीं है तो ज़्यादा confused होने वाली बात नहीं है एकदम easy और simple तरीके से समझा रहा है इसके बाद आ जाता है L'Oreal, Matrix and Shoskov तो यह जो तीन brand है 3rd, 4th and 5th number पे यह है इसमें mixing ratio है 1 is to 1 and half मतलब 30 gram अगर आप color tube डाल रहे हो तो 45 gram हमको developer डालना है जाहे वो कोई भी color tube हो सब color tubes के लिए same mixing ratio है अगर आप मालो 10 gram मैंने डाला color tube तो developer कितना डालेंगे हम बताईए बताईए 15 gram राइट डेड़ गुना डालना है हमेशा जो भी developer color tube का डेड़ गुना डालना है अगर हमने color tube ली है 20 20 gram color tube ली है 20 gram तो developer लेंगे हम 30 gram यास तो डेड़ गुना हो जाएगा यह आप count करते रहेगा और दिमाग में बिठा के रखिएगा कि लोरियल मैट्रिक्स शौसकफ का जो mixing ratio है वो one is to one and half है इसके बाद हम बात करते है special blonde की जैसे कि मैंने पहले बताया था मैं बताने वाला हूँ special blonde के बारे में तो जो special blonde series है यह different series है 11 या 12 number के इसके अंदर color आते हैं इस सिरफ blonde color ही होते हैं बट थोड़े you know जो reflex है इदर उदर हो जाते हैं बट number यही रहेंगे इसका जो mixing ratio है वो है one is to two special blonde का जो mixing ratio है वो है one is to two अगर आपने special blonde tube जो है वो डाली है 10 gram तो हम जो developer है वो डालेंगे 20 gram double right तो यह जो मैं बता रहा हूँ special blonde special series है blonde hair के लिए इसके अंदर आप 30 volume या 40 volume यूज़ कर सकते हो 20 volume नहीं यूज़ होता है कुछ लोग करते है कोई problem नहीं है ऐसा बिलकुल मना नहीं किया हो बट highlights के लिए हम लोग 30 and 40 volume ही यूज़ करते हैं तो इसका mixing ratio है one is to two इसके बाद हम आजाते हैं blonder मतलब bleach के उपर blonder के अंदर जो mixing ratio है same है one is to two अगर आपने blonder जो powder है या cream base आता है अगर आपने 20 gram डाला है मान लीजिए एक example ले रहा हूँ 20 gram blonder डाला है तो कितना होगा developer 30 volume या 40 volume जो developer है वो कितना होगा 40 gram double हो जाएगा one is to two का ratio एक का double अगर 10 gram blonder है तो 20 gram हम लोग developer डालेंगे clear है सबको तो आज मैंने almost सारे brands के बारे में बता दिया है हम लोग बात कर रहे थे last काफी दिनों से आज है almost हमारा छठा दिन है पढ़ाते हुए color class और I hope आप सबको समझ में आ रहा होगा कि हम जो बात कर रहे है developers के बारे में mixing ratio के बारे में colors के बारे में reflects के बारे में बेस के बारे में तो आप लोगों को समझ में आ रहा है आज का video जो था अगर आपको पसंद आया तो like, share, comment कर दीजे जाने से पहले एक चीज़ बता दूँ हमारे नए paid course आरे जो की यहां पर दिखाई देंगे इन paid course में आप देखी रहे हो almost बहुत सारी videos मिलेंगे आपको recorded videos जो कि हमने already काफी सारे topics उसमें cover कियो हैं कौन-कौन से topics हैं उस पर बात कर लेते हैं हम इसमें है full color class, basic haircut 7, advanced haircut 5, olaplex treatment, smoothening, carotene, carasmoothening, state therapy, french balayage, hair extension, permanent blow drive, palming और दो दिन का make-up class तो यह आपको total 111 videos मिलेंगी जिसके अंदर आप यह सारी चीज़े सीख पाएंगे और इसकी जो fees है वो भी आप screen पर देख पारे हो पास के बारे में डालते रहते हैं और काफी सारी video trailers भी डालते रहते हैं आप जाके जरूर फोलो करें इस पर routine में जो भी post आती है hair tips के बारे में वो भी यहां पर मिलेंगी आपको हमारे चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजेगा यहां पर जैसे कि आप देख रहे हो ज्वाइन का बटन है लाइक के एक दम बाजू में तो आप अगर subscribe बटन के बाजू में जो ज्वाइन का बटन दबाओगे तो उस पे एक video मिलेगी आपको जो की तीन मिनट की video है उस पे का detail में बताया हुआ है कि अलग-अलग हमने course बनाए हैं उसमें भी बट वह यह course से अलग है वो अगर आप routine में course करना चाते हैं चोटे-चोटे course हैं चोटे-चोटे वीडियो हैं अगर आप join करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं वहां जाके देखिएगा वहां detailed video है और बताईए कि हम लोग एक नया course लेके आ रहें आज की वीडियो पसंद आई ते इसके बारे में बताईए और शेयर कीजिए जाल से जादा शेयर कीजिए हमें शेयर की बहुत जरूरत है ठीक है और अगर आपको वीडियो यही दुबारा देखनी है दुबारा क्लिक कर सकते ह अधरवाइस हमारे फेस्बुक पे भी यह वीडियो है और इंस्टाग्राम स्टेटस में भी यह वीडियो मिल जाएंगी आपको चलिए आज के लिए इतने फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबाय थेक्यर, have a good day, enjoy, बबाय झाल